तो तो फार्मकोलजी लैब में अगर आप एनिमल हैंदलिंग के लिए स्टूएंट्स अगर आ रहा हैं बच्चे आ रहा हैं तो उसमें सबसे पहले बेसिक चीज है जो साइकोलोजिकल लेवल पर है उसमें यह है कि बच्चे के अंदर एक भी फियर नहीं होने चाहिए में अनिमल हैंडलिंग के समय आप इस चीज़ का रहां रहा है इसकी टेल को आप जैसे हैं जैसे मैं आपको दिखाता हूँ आप इसकी टेल को यहां से वोल्ड करें यह ऐसा इसलिए क्विकि आम till यहां से अगर में पर फोर्स लगा देते हैं तो इसका फाइवर बाहर की तरफ आ जाता है और वो एनिमल के लिए काफी painful condition होती है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे हम राइट हैंड से इस टेल को इस पार्ट पर पकड़ेंगे और एनिमल हैंडलिंग के लिए हम अपने th något पर इंडेक्स टेभा कड़े को दोनों को दोने इसके जो आगे की दला से दोनों इसके उपर उठाते घुए इसको उपर animal को handle करेंगे, जैसे for example, यह animal है और इस तरीके से मैंने इसको यह किया, अब मेरे index finger है और जो thumb है, यह ear के आगे है, अब मैं क्या करूँगा कि बैक साइड में, इसकी tail में यह पकड़के रखी है, इसकी skin को उठाते हुए, इस finger को मैं straight आगे नहीं रखूँगा, इसको back तरफ रखूँगा, तो ये इसको मैं ऐसे करके पीछे इसकी पूरे body के skin, पूरे back side की पूरी skin, बच्चा यहाँ पे गलती यह करता है कि वो सिर्फ head की skin को ध्यान में रखता है, आपको ऐसा खुछ भी नहीं करना है, आपको इसमें इन चीजों का दो चीज का ध्यान देना है कि आपके पीछे की जो ये finger है, जो उंगली है आपकी, इससे भी skin पकड़ में आए उसकी, और head की पीछे skin, पूरी उसकी skin, पूरे आपके fingers के अंदर होनी चीज़िए, आपको animal की body को नहीं पकड़ना है, उसके skin को करेंगे, इस तरीके से आप यहां पर administration करेंगे और आपको इसको smoothly जो है इसको छोड़ करेंगे, थैंक्यू